हेलो एवरीवन तो गाइस मैं हूं मंजू और Manju ki Rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए इंस्टेंट मलाई केक की रेसिपी लेकर आई हूँ। इतना टेस्टी ये केक बनता है कि आप एक बार बना लेंगे तो बार बार बनाएंगे, इतना टेस्टी बनता है। जब भी आपका मीठा खाने का कुछ मन हो तो आप फटाफट 10 मिनट में बनाकर इसको तैयार कर सकते हैं। आप इसे मलाई केक कह सकते हैं या फिर रस्क डेजर्ट कह सकते हैं। इसे हम रस्क से बनाएंगे और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगा। आप देख सकते हैं इसकी लेयर्स बहुत बहुत टेस्टी बनता है फ्रेंड्स। एक बार तो इस रेसिपी को आप घर पे ज़रूर ट्राई करना, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है ये रेसिपी। तो वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करें और प्लीज़ फ्रेंड्स मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक subscribe नहीं किया है तो subscribe कीजिए, subscribe बटन पे क्लिक करके। जब आप subscribe कर देंगे तो आपको बेल आइकन दिखेगा, बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे ज़रूर क्लिक करें। इससे क्या होगा, आपको मेरी आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। इसके लिए गैस पर मैंने रखा है एक पैन, इसमें मैं डाल रही हूँ डेढ़ कप पानी। मेजरमेंट के लिए आप घर की कोई भी कटोरी कप सेट कर सकते हैं, उसी से आप सारा मेजरमेंट करेंगे तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो आप देख सकते हैं डेढ़ कप मैंने पानी डाल दिया है। इसमें हम डालेंगे आधा कप और एक बड़ा चम्मच भर के चीनी। तो हमें इसकी चाशनी बनानी है, इसमें कोई भी तार नहीं डालना है, बिल्कुल हल्की चिपचिपी चाशनी बनानी है। तो फ्रेंड्स गैस की फ्लेम को मैंने मीडियम पे रखा है। आप देख सकते हैं चीनी अच्छे से घुल चुकी है, अच्छा उबाल भी आ चुका है। तो इसमें मैं डाल रही हूँ 10 से 12 केसर के धागे, बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो तो आप डालें, नहीं तो आप स्किप कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स बहुत ही प्यारा कलर आ गया है केसर का। तो अब इस स्टेज पे मैं डाल रही हूँ दो इलायची, जिन्हें मैंने कूट लिया, इनका छिलका उतार के। तो आप देख सकते हैं इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, तो इलायची आप ज़रूर ऐड करें। तो आप देख सकते हैं चाशनी हमारी तैयार हो चुकी है। टोटल मीडियम फ्लेम पर मैंने पाँच मिनट चाशनी को कुक किया है। आप देख सकते हैं अच्छे से चिपचिपी चाशनी हमारी बन चुकी है। आप हाथों से इस तरह से चेक कर सकते हैं, चिपचिपी चाशनी होनी चाहिए। तो चाशनी तैयार है। अब बना लेते हैं इसके लिए मलाई। तो मैंने एक कढ़ाई ली है, अभी हमें इसे गैस पर नहीं रखना है। तो इसमें मैं डाल रही हूँ चार कप दूध। तो मैं ज़्यादा क्वांटिटी में बना रही हूँ, अगर आप कम क्वांटिटी में बनाएं तो आप दो कप दूध ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ एक लीटर दूध लिया। इसमें मैं डाल रही हूँ आधा कप मिल्क पाउडर, बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो तो आप डालें, नहीं तो आप इसकी जगह आधा कप फ्रेश मलाई भी डाल सकते हैं दूध की। तो अब हम इसमें डालेंगे चार बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लोर। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो आप अरारोट पाउडर डाल सकते हैं, या फिर आप इसकी जगह कस्टर्ड पाउडर डाल सकते हैं, या फिर आप मैदा का इस्तेमाल कर सकते हैं। सभी चीज़ों को हमें अच्छे से घोल लेना है इसी स्टेज पर, ताकि कोई भी लम्स इसमें ना रहे। तो आप देख सकते हैं सभी चीज़ें अच्छे से घुल चुकी है, बिल्कुल अच्छे से आपको घोलना है। तो अच्छे से सभी चीज़ें घुलने के बाद इसको चढ़ा देते हैं गैस पर। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं मैंने इसे गैस पर रख दिया है। गैस की फ्लेम को मैंने मीडियम पे रखा है। इसे लगातार हमें चलाना है क्योंकि हमने कॉर्नफ्लोर डाला है, वो बहुत ही जल्दी तले में लग जाता है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हल्का हल्का ये गाढ़ा होने लगा है। अब गैस की फ्लेम को आप बिल्कुल स्लो पर रखें। तो फ्रेंड्स पाँच मिनट मुझे इसे कुक करते हुए हो चुका है। गाढ़ा होने के बाद हम इसमें डालेंगे थ्री फोर्थ कप चीनी। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं चीनी को अच्छे से घुलने देंगे।
और इसे लगातार चलाएँगे, हमें इसे छोड़ना नहीं है। कॉर्नफ्लोर बहुत ही जल्दी तले में लग जाता है तो आपको इस बात का ध्यान रखना है। तो जो भी मलाई इसमें जमती जाए किनारों पर, उसे स्क्रैच करके इसी में मिलाते जाएँ। तो आप देख सकते हैं दूध बहुत ही अच्छी तरह से गाढ़ा होने लगा है। तो टोटल हमें इसे 10 मिनट तक स्लो फ्लेम पर कुक करना है, आप देख सकते हैं। तो अब मैंने इसमें डाली है लगभग पाँच से छः इलायची, जिनका छिलका उतार के मैंने बिल्कुल बारीक पाउडर बना लिया। तो अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे, इस गैस की फ्लेम को स्लो रखेंगे। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से गाढ़ा होने लगा है, लगभग 10 मिनट मुझे इसे कुक करते हुए हो चुका है। तो अब आप देख सकते हैं स्पैचुला को बिल्कुल अच्छे से ये कोट कर रहा है, बिल्कुल बैक साइड आप देख सकते हैं। इसमें हम रास्ता बनाएँगे तो बिल्कुल अच्छे से रास्ता बन रहा है, बिल्कुल भी मिक्स नहीं हो रहा है। आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से गेप बन चुका है। तो मलाई हमारी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। गैस की फ्लेम को कर देंगे बंद, इससे ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है। तो तो अब इसको अरेंज कर लेते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ सात इंच का स्क्वायर शेप का केक टिन लिया है। आपके पास कोई भी बर्तन आप इसको यूज़ ले सकते हैं। आप चाहें तो इसे थाली में भी जमा सकते हैं। अब हम इसमें लगाएँगे रस्क। तो आज हम इससे मलाई केक बनाने वाले हैं नो बेक और बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगा। आप देख सकते हैं एक लेयर मैंने लगा ली है रस्क की, अच्छे से आप लेयर लगा ले। अब हमारा जो शुगर सिरप ने बना के रखा था, अगर वो ठंडा हो गया है तो उसको आप अच्छे से गर्म कर ले। बिल्कुल हमें गर्म शुगर सिरप लेना है, सारी चीज़ें हमारी गर्म होनी चाहिए, मलाई भी हमारी गर्म होनी चाहिए। तो आप देख सकते हैं अच्छे से शुगर सिरप में इसको कोट कर लेते हैं। बिल्कुल अच्छे से आप इस पर सिरप फैला दें। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड, बिल्कुल अच्छे से आप सिरप लगाएँ ताकि रस्क भी हमारे फ्लेवरफुल हो जाएँ और बिल्कुल इनमें केक जैसा टेस्ट आए। तो आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से शुगर सिरप लगा लिया है। अब हमने जो मलाई बना कर रखी थी वो भी हम इस पर डाल देंगे। मलाई भी हमारी बिल्कुल गर्म होनी चाहिए। तो आप देख सकते हैं अच्छे से मैंने इसके ऊपर मलाई लगा ली है, बहुत ही अच्छे से थिक मलाई लगाई है। तो अब हमने एक सिंगल लेयर मलाई की लगाने के बाद मैंने ये बारीक कटे हुए काजू लिए हैं, ये भी अच्छे से फैला देंगे। बिल्कुल ऑप्शनल है, आप लाइक करें तो आप डालें, नहीं तो आप स्किप कर सकते हैं। अब मैंने यहाँ लिए हैं बारीक कटे हुए बादाम, बादाम भी हम अच्छे से इसके ऊपर फैलाएँगे। तो आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट्स हो आप वो डाल सकते हैं। थोड़े से मैंने यहाँ पिस्ते लिए हैं, आप चाहें तो इसके ऊपर नारियल का बुरादा भी डाल सकते हैं। जो भी आप चीज़ लाइक करें वो आप इसके ऊपर डाल सकते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से ड्राई फ्रूट्स के ऊपर फैलाने के बाद इसके ऊपर मैं लगा रही हूँ एक और लेयर रस्क की। तो आप देख सकते हैं मैंने एक लेयर और रस्क की इसके ऊपर लगा दी है बिल्कुल अच्छे से। अब फिर से हम सिरप लगाएँगे, बहुत ही अच्छे से सिरप आपको फैलाना है। तो सारा सिरप मैंने इसके ऊपर फैला दिया है। इतने अमाउंट में सारा शुगर सिरप आपका लग जाएगा। तो अब इसके ऊपर हम डालेंगे मलाई। तो सारी मलाई मैंने इसके ऊपर डाल दी है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स अच्छे से मैंने मलाई फैला दी है। तो अब हम इसके ऊपर ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। बिल्कुल आपकी मर्ज़ी से आप डालें, कम ज़्यादा जैसे आप लाइक करें वैसे आप डाल सकते हैं। आप चाहें तो मिक्स टूटी फ्रूटी इसके ऊपर डाल सकते हैं, आप चाहें तो नारियल का बुरादा डाल सकते हैं, जो भी आप लाइक करें। थोड़ी सी बादाम, थोड़े से पिस्ता मैंने इसे गार्निश कर दिया। इस डेजर्ट को खाते समय ड्राई फ्रूट्स की जो कतरन मुँह में आती है वो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स सारे ड्राई फ्रूट्स मैंने इसमें डाल दिए हैं।
अब हम इसके ऊपर डालेंगे थोड़ी सी टूटी फ्रूटी। तो मैंने रेड कलर की टूटी फ्रूटी डाली है, बिल्कुल ऑप्शनल है, लाइक करें तो आप डाल देना है तो आप मिक्स भी डाल सकते हैं। इसके ऊपर मैंने एक लगाई है चेरी। तो बनकर रेडी है हमारा बहुत ही टेस्टी डेजर्ट।
इसे सेट होने के लिए रख देते हैं लगभग दो घंटे के लिए फ्रिज में और आप बिल्कुल ठंडा ठंडा इसे सर्व करें।
तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं लगभग दो घंटे हो चुके हैं और बहुत ही अच्छे से हमारा जो मलाई केक है वो अच्छे से सेट हो चुका है। और आप देख सकते हैं मेरे काटने से ही अंदाज़ा लगा सकती हैं कि कितना सॉफ्ट ये बना है, जितना दिखने में सुंदर है खाने में उससे कई ज़्यादा टेस्टी है। आप अपने घर पर इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करना। ट्राई करने के बाद आपको पसंद आती है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको रेसिपी कैसी लगी। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छे से सेट हुआ है और आपको मैं इसकी लेयर्स दिखाती हूँ। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से इसकी एक एक लेयर दिखाई दे रही है। इसका मतलब बिल्कुल परफेक्ट हमने मेजरमेंट लिया था, परफेक्ट इसको कुक किया था। आप इस रेसिपी को अपने घर पे ज़रूर ट्राई करें। मुझे ज़रूर बताएं कि आपको रेसिपी कैसी लगी। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching my videos. Bye bye.